ओपार ओपाजी एक काम कर धढ़े हैं लोग दरी कितने सालों से तब भी नियाते हो और आ जाते हैं तो एक जोटे से टिकड बे आ जाते हैं धन्ना चक्कु लेके बढ़ा है कि आ रहे के नहीं आ रहे है ये ठापूर तुँ आया के मैं मरू आज साथ दिन हो गये तुझे मैं भूखा रहा है ये तिकड़ी सूप है और जैसे ही धन्ना के यहां से फूल के एक छोटी सी धाल निकली शाली ग्रामचे में से दो छोटे- अंजर से आवाज है है जब मरेपत में आओ धन्दागी बहुत पक्काई भागत था उसने देखा उपुरे सुझी नर्मात है थापूजी के दोनों हाथ करा लिए और जिसके हाथ इतने सुंदर है वो तुझ केतना सुंदर होगा उपूजे भार में करिया हुआ इंदर पह अजर से सावने मेरे भाई मेरे से भूब दीत पर समझ ना हुआ है हमारे जो भाग होते है तो जिसके साथ जोग दो उसी के लिए बन जाते हैं तो कितनी अच्छी है तो कितनी भोली है तो प्यारी-प्यारी है ओ वाग एक फिलम में बच्चे ने अपनी मां के लिए गाय था इसे बिले भागत और भागत रोए ठाकुल दंगा रोया तो ठाकुल भी रोए और खूब रोए जैसे सामने भी कोई ज्या सिखना आके मिले है एक लिए प्यारी है तो प्यारी है तो प्यारी है तो प्यारी है है यारी है तो आप अजी रोयारी है तो प्यारी कोई लिए था प्यारी है यारी है फिली धातालुपस कोन्तियारी मैं डिन्ने फुकारा ए तु क्ता ने मैं डिन्ने फुकारा है घराइछ नचामगे the तुम पुरा पराम करने गया वो का नम है तुम हो जो असी ने आप यह ना सोचना कि मैंने दाले थी मैंने अमोर मासो नहीं यह यह हमारे दोते में है अब लिद्दावन मारे कहीं से जी चले भूम देखे रहीं को जाते हैं वीच में गुज्जाते हैं रनेया जी हम क्याता है वो शालिक राम जी की रूप में आए और सारे भांता को अच्छा दोता अगर भाव से लेखेंगे तो आपको इनके हाथ में देखो एक हाथ में धलुष है जो राम जी का प्रतीक है एक हाथ में सुटा है जो हर्वान जी का प्रतीक है कहीं चक्र है जो भगवान विश्व का प्रतीक है कहीं त्रिशूल है जो भगवान शिव का प्रतीक है पहरी शेंक है और एक हाथ में बेर है वह स्थ्वतिक और ब्रह्मा जी्ट प्षतिक है सभी देविए देड़काओं की मिल करके जो शक्ती ड़ी है आले चप्ती ज़तों है सभी देड़काओं अध्लिमास है माँ में तो बूझे तो यह मां के मुखु में बिली नजर आते हैं हाद में जो भी आओ हूँ बस मुख में माह का नम हूँ मयमयम मुलं हुआ सुन रेगी सुन रेगी मा सुन रेगी